ब्लोग कॉंग्रेस द्रंग के अध्यक्ष बामन देवठागुर ने कहा कि ब्लोग कॉंग्रेस कमीटी ने क्षित्र की सभी 71 पंचायतों में कॉंग्रेस कमीटियों को सरकार की नाकामियों को लेकर जागरू करने का विशेश अभ्यान चलाया है इसके लिए पंचायत सतर पर बैठके की जा रही है जिसमें बढ़ चड़ कर कारेकरता भाग ले रहे हैं उन्होंने कहा कि द्रंग विधान सव्यक्षित्र में शिक्षा और स्वास्त्य सिवाएं पूरी तरह चर्मरा कर रहे गई है जिस वजह से लोगों को परिशानी का सामन करना पड़ रहा है बार-बार मांग करने पर भी प्रदेश सरकार की और ध्यान नहीं दे रही है विधायक जोह ठाकुर भी लोगों की मांगों को अनसुना कर रहे हैं जिससे जनता में खासा अक्रोश है रविवार को द्रंग विधान सव्यक्षित्र की ग्राम पंचायत कांग्रेस कमेटी की बैठक को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि भाजपा सरकार के पांच साल के कारेकल में क्षित्र विकास के मामले में पिछड़ कर रह गया है इस बात का जनता को भी मलाल है द्रंग कांग्रेस कमेटी ने एक अवियान चलाया है कि जितनी वे हमारी करतर पंचायते हैं उन्हों सभी पंचायतों में कांग्रेस कारिया करताओं के साथ बैठके की जाए उसी संदर्व में आज हमने यहां कूफरी पंचायत की कांग्रेस कारिया करताओं के साथ बैठक और सिंग जी को यहां से भारी बहुमत प्राप्त होगा मैं धन्यवाद करना चाहूँगा इस उपरी पंचायत की कांगरिस कमेटी का जिसने इतने अच्छे ढंग से आज कि इस बैठ का यूजन किया और जिस तरह इनों ने बताया कि पहले तो 25 तरफे वैटकों का यूजन करी रहे हैं इसके बाद ये अपने बार्ज तरफे और बूस तरफे भी कमेटीयों का लोगों के साथ वैटके करेंगे अब का फैसला के लिए पधर से कुलदीब शर्मा की रिपोर्ट